बिएस्सी एगरीकल्च्यार फोर सेमेस्टर पॉलेटरी प्रोडक्शन मेनेजमेंट आपजेक्टिव टाइप क्लाज सी एस जे अम्पी कोशन नमबर एक मुर्गी के अंडे में कितने परिस्ट प्रोटीन एवं वसा पाई जाती है तो 12.5 से 13.0 एवं 10.5 से 11.5 परसेंट पाई जाती है कोशन नमबर दो भारत के किस राज में मुर्गियों की संख्या अधिक है तो आंदर प्रदेश कोशन नमबर नेश्ट मुर्गी की कौन सी नसल लड़ाई एवं मनोरंजन के लिए पाली जाती है तो वह असील मुर्गी है कोशन नमबर नेश्ट मुर्गी के घोसले का ताप क्रम कितना होता है 104 फारने हाइट होता है और मुर्गी के अंडे का ताप क्रम कितना होता है तो 104 फारने हाइट होता है कोशन नमबर नेश्ट मुर्गी के अंडे का उसत भार कितना होता है तो वह 57 ग्राम का होता है 57 ग्राम पुश्यन नमबर नैश्ट मुर्गी के अंडे देने की आयू कितने दिनों बाद होती है तो लगभग 20 सबता बाद नरकुक कोट में गर्दन के उपर पंक वाला भाग क्या कहलाता है तो वह हेकल कहलाता है कुश्यन नमबर नैश्ट मुर्गी के लिए प्रोटीन का अच्छा स्रोत है तो मचली का चूंड मुर्गी के अंड को उसको निकालना क्या कहलाता है तो खसीकरण कहलाता है कुश्यन नमबर नैश्ट मुर्गी, मुर्गियों में एक दूसरे के अंडे खाने की बुरी आदात किस तत्त की कमी से होती है तो वहाँ कैल्सियम की कमी से Q2. मुर्गियों में पंक नोचने की बुरी आदात किस की कमी से आती है तो वहाँ नमक की कमी से आती है Quesion No. Next पस उपालन एवं दू दबडे में कितनी मुर्गियों के लिए एक मुर्गा रखा जाता है तो 10 से 15 मुर्गियों के लिए एक मुर्गा रखा जाता है मुर्गी के स्वसंदर होती है तो 15 से 30 प्रत मिनट मुर्गी के आहार झालन एक मुर्गा जाता है